मुंबई से सटे भिवंडी के इलाके में जिलेटिन स्टिक ब्लास्ट होने से एक व्यक्ति की मौत होने की रिपोर्ट पडघा थाने में दर्ज कराई गई है। दरअसल कल्पेश देसले ग्रामीण के ही वाशिंद इलाके के गांव में रहता था, जबकि उसकी लाश भिवंडी के कोशिम्बी गांव में एक खेत में क्षत विक्षत हालत में मंगलवार की रात में मिली है और बुधवार सुबह पुंलिस को इसकी सूचना दी गई। मौके पर पहुंची पुंलिस तो लाश छिन्न भिन्न हो चुकी थी। ब्लास्ट से मौके से जो जिलेटिन का अंश मिला है उससे पता चला है कि ये ब्लास्ट होने की वजह से इसकी मौत हुई है, लेकिन ये ब्लास्ट गलती से हुआ या किसी साजिश थी और कल्पेश की हत्या की गई है, अभी तक ये स्पष्ट नहीं हो पाया है। वहीं दूसरी तरफ ये भी सवाल है कि वेल्डिंग का काम करने वाला कल्पेश के पास जिलेटिन कैसे आया और वे अपने गांव से भिवंडी के उस गांव में कैसे पहुंचा और क्या करने पहुंचा था। स्थानीय पडघा पुंलिस की सूचना पर मौके पर फॉरेंसिक टीम और एटीएस की टीम भी पहुंच गई। फिलहाल इस मामले की जांच जारी है। मृतक के घरवालों से भी पूछताछ की जा रही है। घरवालों का कहना है कि फिशिंग का शौक था इसलिए जिलेटिन रखता था, लेकिन पुंलिस हर एंगल से तहकीकात कर रही है।